डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय की बीएलएलबी और एलएलबी की परीक्षाएँ शनिवार से शुरू हो गई हैं, जिसके लिए विश्वविद्यालय द्वारा 10 नोडल केंद्र बनाए गए हैं। ये परीक्षाएँ दो पालियों में संपन्न कराई जाएँगी। वहीं शनिवार से शुरू हुई परीक्षाओं में करीब 16000 परीक्षार्थी शामिल होंगे। इसके लिए विश्वविद्यालय ने पूरी तरह तैयारी कर ली है।
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय की बीए, एलएलबी और एलएलबी की परीक्षाएँ शनिवार को शुरू हो गई हैं, जिसके लिए विश्वविद्यालय द्वारा 10 नोडल केंद्र बनाए गए हैं। यह परीक्षाएँ दो पालियों में संपन्न कराई जाएँगी। वहीं शनिवार से शुरू हुई परीक्षाओं में करीब 16,000 परीक्षार्थी शामिल होंगे। इसके लिए विश्वविद्यालय ने पूरी तैयारी कर ली है। वहीं दूसरी तरफ अलीगढ़ के वार्ष्णेय कॉलेज के कुछ विद्यार्थी एलएलबी की परीक्षाओं को स्थगित कराने की मांग कर रहे हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय ने एलएलबी और बीएलएलबी की परीक्षाओं से पहले ही परीक्षार्थियों को प्रवेश पत्र उपलब्ध करा दिए हैं। इससे पहले बीएड की परीक्षा शुरू होने से पहले तमाम परीक्षार्थी ऐसे थे जिन्हें प्रवेश पत्र नहीं प्राप्त हुए थे, उनमें फोटो नहीं लगे थे। इसके साथ ही कई सारी अन्य खामियां भी मिली थी, लेकिन इस बार गत परीक्षाओं जैसी स्थिति नहीं होगी। परीक्षा देने वाले सभी परीक्षार्थियों को प्रवेश पत्र वितरित कर दिए गए हैं। विश्वविद्यालय द्वारा कराई जा रही विधि की परीक्षाएं ओएमआर शीट पर होगी। प्रत्येक प्रश्न में सौ प्रश्न पूछे जाएँगे, जिनमें से किन्हीं अस्सी प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी। विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर ओम प्रकाश ने बताया कि एलएलबी में करीब 12,500 और बीए एलएलबी में करीब 3500 परीक्षार्थी शामिल होंगे। सभी को फोटोयुक्त प्रवेश पत्र जारी किए गए हैं। पहले नौ नोडल केंद्रों पर परीक्षा होनी थी, लेकिन मथुरा की वृंदावन स्थित आईओपी राजकीय महाविद्यालय को नोडल केंद्र बनाने से अब केंद्रों की संख्या दस हो गई है। वहीं दूसरी तरफ अलीगढ़ के वार्ष्णेय कॉलेज के तमाम छात्र हैं बीए एलएलबी और एलएलबी की परीक्षाओं को स्थगित करने की मांग कर रहे हैं, जिसको लेकर छात्र छात्राओं ने उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के नाम खून से लिखे हुए पत्र भी भेजे हैं। सी न्यूज के लिए लक्ष्मीराज सिंह की रिपोर्ट।